दोस्तों, तारीख 25 मई और दिन सोमवार का है। सबसे पहले तो आप लोगों को ईद मुबारक, क्योंकि दिन आज ईद का है। अब शुरू करते हैं दुनिया भर की तमाम अहम और बड़ी खबरों को लेकर हम एक बार फिर आ गए हैं। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। ईद उल फितर आज पहली बार मस्जिद के बजाय घर में ही अदा होगी नमाज। दोस्तों, नहीं थम रही बसों को लेकर शुरू हुई सियासत। अब अखिलेश ने बोली ये बात, क्या बात होने वाली है जानेंगे हमारी रिपोर्ट में। 31 मई के बाद भी बढ़ सकता है लॉकडाउन, इस राज्य के मुख्यमंत्री ने दिए हैं कुछ ऐसे ही संकेत। बात करते हैं मायावती की। मायावती पर कांग्रेस का पलटवार, पीएल पुनिया ने कही है ये बात। बात क्या है पूरे मामले को जानेंगे हम विस्तार से, जुड़े रहिए हमारे साथ। अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। गुजरात हाईकोर्ट की टिप्पणी को लेकर कांग्रेस ने साधा निशाना, कहा कभी नहीं सुने ऐसे शब्द, हालात बदतर। किन शब्दों की बात हो रही है ये भी जानेंगे हम हमारे इस रिपोर्ट में। लॉकडाउन के कारण मायावती बीजेपी के साथ और अखिलेश यादव और कांग्रेस का गठबंधन। बात करते हैं कोरोना वायरस की। इस बार अलग अंदाज में लड़ा जाएगा बिहार विधानसभा चुनाव। कोरोना वायरस की वजह से चुनाव है वो अलग तरीके से लड़ा जाएगा। जानिए किस तरह की तैयारी में जुटे हैं राजनीतिक दल। बात करते हैं आत्मनिर्भर भारत अभियान की। दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने मिलाया मोदी सरकार के सुर में सुर। विस्तार से जानने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। यूपी की बात करेंगे। यूपी में बिना मास्क लगाए घर से निकलने और टू व्हीलर पर पीछे बैठाने पर होगा चालान। अगली हेडलाइन की ओर बढ़ते हैं। दुष्कर्म मामले में कुलदीप सिंह सेंगर की बेटी ने कांग्रेस नेत्री अलका लांबा पर दर्ज कराया केस, कहा परिवार की भावनाएं आहत हुई।
खबरें विस्तार से शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप भी ये मानते हैं कि मोदी सरकार कोरोना को रोकने के लिए पूरी तरह से फेल हुई है, तो इस वीडियो को लाइक करके अपना समर्थन दर्ज करें। सबसे पहले जान लेते हैं चीनी बीमारी के आंकड़ों के बारे में। देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या एक लाख अड़तीस हजार पाँच सौ तैंतीस हो चुकी है। रविवार को देश भर में रिकॉर्ड 7,111 संक्रमित मिले और 3,283 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या 13 दिन में दोगुना हो गई है। 11 मई को 70,786 मरीज थे। आज ये आंकड़ा 1,40,000 के पार जा सकता है। इसी तरह 11 मई तक देश में बाईस हजार पाँच सौ छियानवे मरीज ठीक हुए हैं। यह आंकड़ा 13 दिन में दोगुना से ज्यादा हो गया है। रविवार तक देश में सत्तावन हजार छह सौ बयानवे मरीज ठीक हो चुके हैं।
देश में कोरोना मरीजों की ठीक होने की दर बढ़कर इकतालीस दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत हो गई है। ये आंकड़े Covid nineteen India dot O R G और राज्य सरकारों से मिली जानकारी के आधार पर हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक देश में एक लाख अड़तीस हजार आठ सौ पैंतालीस संक्रमित हैं। इसमें से सतहत्तर हजार एक सौ तीन का इलाज चल रहा है। सत्तावन हजार सात सौ बीस ठीक हुए हैं और चार हजार इक्कीस की मौत हो चुकी है। तो दोस्तों, बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। ईद उल फितर आज पहली बार मस्जिद के बजाय घर में अदा होगी नमाज। कोरोना संक्रमण के कारण लगे लॉकडाउन के दौरान इस बार ईद पर दावतों का दौर नहीं चलेगा। लोग घर पर ही नमाज पढ़ेंगे और दुनिया की सलामती की दुआ करेंगे। ईद उल फितर का त्योहार 25 मई को है और सुबह 7 बजे से 10 बजे तक ईद मनाई जाएगी। लॉकडाउन की वजह से इतिहास में पहली बार मस्जिद के बजाय घर में ही नमाज अदा की जाएगी। जिला भर की सभी मस्जिदें बंद हैं। मस्जिदों के बाहर नोटिस चिपका दिए गए हैं और फोन के माध्यम से लोगों को घरों में रहकर नमाज अदा करने के बारे में कहा गया है। हरियाणा मुस्लिम खिदमत सभा ने जिला प्रशासन से रानिया रोड स्थित ईदगाह या शहीद भगत सिंह खेल स्टेडियम में ईद मनाने के लिए अनुमति मांगी थी, लेकिन जिला प्रशासन ने सरकार की गाइडलाइंस का हवाला देकर इनकार कर दिया और घरों में रहकर त्योहार मनाने के लिए कहा। दोस्तों, अगली खबर जो सबसे पहले हम आप तक पहुंचा रहे हैं, 31 मई के बाद भी बढ़ सकता है लॉकडाउन। महाराष्ट्र मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए जनता से संवाद किया। उन्होंने कहा कि हम ये नहीं कह सकते कि 31 मई तक लॉकडाउन खत्म हो जाएगा। हमें देखना होगा कि हम कैसे आगे बढ़ें। आने वाला समय महत्वपूर्ण है क्योंकि वायरस तेजी से बढ़ रहा है। मैं मेडिकल बिरादरी के साथ हर परिस्थिति में होने का भरोसा दिलाता हूं। महाराष्ट्र के मंत्री नवाब मलिक ने कहा कि महाराष्ट्र सरकार मुंबई से घरेलू उड़ानों के लिए हर रोज 25 टेक ऑफ और 25 लैंडिंग की अनुमति देने पर सहमत हुई है। ये संख्या धीरे-धीरे बढ़ाई जाएगी। राज्य सरकार जल्द ही इस संबंध में विवरण और दिशा निर्देश जारी करेंगे। तो दोस्तों, बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। कोरोना वायरस के मद्देनजर बसों को लेकर जो सियासत शुरू हुई थी वो थमने का नाम नहीं ले रही है। इसी क्रम में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने यूपी सरकार पर हमला बोल दिया है। उन्होंने कहा है कि सरकार चालाकी से बसों की बहस जारी रखना चाहती है, जबकि बसों का विवाद निरर्थक है। अभी भी हजारों श्रमिक दूसरे राज्यों और सीमाओं में फंसे हुए हैं। यूपी सरकार उनके बारे में संवेदनशील नहीं दिख रही, जबकि श्रमिकों का संघर्ष अभी खत्म नहीं हुआ है। ये अस्तित्व की लड़ाई है जो लंबे समय तक जारी रहेगी। प्रदेश में बढ़ रहा है कोरोना का खतरा। बता दें कि समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष ने शुक्रवार को जारी बयान में कहा कि प्रदेश में कोरोना संक्रमण का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसके प्रति प्रशासन उदासीन नजर आ रहा है। यूपी की भाजपा सरकार की संकट से निपटने की इच्छा शक्ति भी कमजोर हो गई है। अब ना तो सरकार श्रमिकों की सुरक्षित ढंग से वापसी में रुचि ले रही है और ना ही उनकी मौत पर संवेदना व्यक्त कर रही है।
रुख करते हैं अगली खबर का। मायावती पर कांग्रेस का पलटवार। लॉकडाउन और कोरोना संक्रमण के बीच प्रवासी श्रमिक और कामगारों के बाद कांग्रेस अब दलित उत्पीड़न के मुद्दे पर योगी सरकार को घेरना चाहती है। न सिर्फ सरकार बल्कि बहुजन समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती को भी कांग्रेस ने निशाने पर लिया है। रविवार को कांग्रेस प्रदेश मुख्यालय में पत्रकारों से बातचीत में पार्टी की वरिष्ठ नेता पीएल पुनिया ने कहा कि उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की दलित विरोधी सरकार में दलित समाज पर राज्य संरक्षण में हमले बढ़े हैं। कई घटनाओं का उदाहरण देते हुए उन्होंने कहा कि लंबी लिस्ट है और ये सब सरकारी संरक्षण में हो रहा है। अपने बयान में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पीएल पुनिया ने कहा, हमें लगातार दलित उत्पीड़न के मुद्दे को उठाया है, लड़ रहे हैं, लेकिन स्वघोषित दलितों की नेता मायावती ने चुप्पी साध रखी है। और ये चुप्पी क्या साबित करती है? वो दलित विरोधी भाजपा सरकार के साथ हैं। उन्होंने कहा कि यूपी में पिछले दो महीनों में दलितों के ऊपर हिंसाएं काफी बढ़ गई हैं। उन्होंने उदाहरण देते हुए कहा कि Ayodhya में बाल कटवाने गए एक दलित युवक की धार वाले हथियार से गला रेतकर हत्या कर दी। अगली खबर की ओर चलेंगे दोस्तों। गुजरात हाईकोर्ट की टिप्पणी को लेकर कांग्रेस ने साधा निशाना। गुजरात हाईकोर्ट की टिप्पणी के बाद कांग्रेस ने केंद्र और राज्य सरकार पर निशाना साधा है। कांग्रेस ने कहा कि अहमदाबाद में कोरोना को लेकर कोर्ट ने जो शब्द कहे हैं वो पहले कभी नहीं सुने। कांग्रेस प्रवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी ने पीएम मोदी के गृह प्रदेश गुजरात और गृह मंत्री अमित शाह के संसदीय क्षेत्र अहमदाबाद में कोरोना की स्थिति सबसे बदतर है और यदि इस महामारी के खिलाफ लड़ाई छेड़ने वाले इन दोनों नेताओं के गृह क्षेत्र की यह स्थिति है तो जनता उन पर कैसे भरोसा करेगी कि वो देश के इस महासंकट से निजात दिला सकते हैं। मीडिया से बातचीत में कांग्रेस नेता ने रविवार को कहा कि मोदी और शाह की जोड़ी देश को महामारी से बचाने के लिए आश्वस्त रही है, लेकिन ये दो बड़े नेता अपने प्रदेश को ही संभालने में असमर्थ साबित हो रहे हैं। अहमदाबाद अमित शाह का संसदीय क्षेत्र है, लेकिन इस क्षेत्र में कोरोना संकट बन गया है। इसे लेकर गुजरात हाईकोर्ट की टिप्पणी चौंकाने वाली है। इस तरह कोर्ट की फटकार पहले कभी नहीं सुनी। उन्होंने केंद्र और राज्य से सवाल पूछते हुए कहा है, क्या उनको मालूम है कि प्रधानमंत्री और गृह मंत्री के गृह राज्य में क्या हो रहा है? अगली खबर की ओर बढ़ेंगे। अगली खबर है गठबंधन की। मायावती और अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक ही छोर पर खड़े हैं। तरीके से तो दोनों के कॉमन दुश्मन एक ही होना चाहिए, मगर ऐसा नहीं लग रहा है। और दोनों ही नेताओं के हाल ही के ट्वीट इस बात के सबूत को पेश कर रहे हैं। मायावती और अखिलेश यादव ने 2019 के आम चुनाव में समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी गठबंधन बनाया था। चुनाव नतीजे आने पर यह मालूम हुआ कि मायावती तो फायदे में रही, लेकिन अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव ही चुनाव हार गईं। अभी अखिलेश यादव को सोच पाते उससे पहले एक दिन अचानक मायावती ने गठबंधन तोड़ देने की घोषणा कर दी। यहाँ तक कि तत्काल बाद हुई उपचुनाव भी दोनों दल अलग अलग खड़े रहे।
सीधे सीधे देखा जाए तो मायावती की बहुजन समाजवादी पार्टी और अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी दोनों के सामने एक ही राजनीतिक विरोधी है, बीजेपी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। जहां तक सूबे में सियासी हिस्सेदारी की बात है, कांग्रेस भी दोनों ही नेताओं के लिए बीजेपी जैसी ही राजनीतिक दुश्मन है और इस लिहाज से दोनों को प्रियंका गांधी, Rahul Gandhi या फिर सोनिया गांधी से बराबर की ही चिढ़ होनी चाहिए। दोस्तों, अब बात करेंगे आत्मनिर्भर भारत अभियान की। दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने मोदी सरकार के सुर में सुर मिला लिया है। दिल्ली सरकार ने अपने सभी विभागों, सभी नगर निगम बोर्ड आदि को समर्थन रूपी आदेश जारी किया है। सरकार ने कहा है कि 200 करोड़ रुपए तक की सरकारी खरीद के ग्लोबल टेंडर नहीं होंगे। अगर इस लिमिट से कम पर किसी जरूरी कारण में ग्लोबल टेंडर जारी करने की जरूरत पड़ती है तो उसकी विस्तृत सफाई दी जाए और सक्षम अथॉरिटी से पहले मंजूरी लें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 मई को देश को संबोधित करते हुए आत्मनिर्भर भारत बनाने की बात कही थी। अगली खबर यूपी से। यूपी में बिना मास्क लगाए घर से निकलने और टू व्हीलर पर पीछे बैठाने पर होगा चालान। उत्तर प्रदेश में कोविड 19 नियमावली 2020 के तहत अब जुर्माना वसूलने का प्रावधान किया गया है। नए नियमों के अनुसार बिना मास्क लगाए या बिना चेहरा ढके घर से निकलने पर पुलिस धारा पंद्रह तीन के तहत सौ रुपए से पांच सौ रुपए तक का जुर्माना वसूल करेगी। दोस्तों, कांग्रेस नेत्री अलका लांबा अपने एक ट्वीट के कारण विवादों से घिर गई हैं। मामला दुष्कर्म केस में उन्नाव के पूर्व विधायक कुलदीप सिंह सेंगर से जुड़ा है। सेंगर की बेटी ने रविवार को एसपी विक्रांत वीर से मुलाकात कर अलका लांबा पर नगर कोतवाली में केस दर्ज कराया है। आरोप है कि अलका ने ट्विटर पर पिता कुलदीप सेंगर की रिहाई की झूठी बात फैलाई और विवादित टिप्पणी की, जिस पर तमाम कमेंट हुए। इससे पूरे परिवार को मानसिक प्रताड़ना झेलनी पड़ी है। तो दोस्तों, ये थी आज की बेहद अहम खबरें। आगे और ऐसी अहम खबरें जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।